निए सल्मान खुरसीद ने प्रेश वारता करती हुए कहा है कि राहुल गांदी की यात्रा को जन्षमर्थन मिला है और आगामी तीन जन्वरी को यात्रा उत्तरप्रदेश में प्रविस करेगे लखनव में भारत जोड़ो यात्रा कमेट्री के चेर्मेन सलमान खुरसीद ने प्रेस वारता की और उनने कहा कि मुझे बहुत बड़ी जिम्बेदारी सौपी गई है मुझे इस यात्रा का आने पर स्वागत किया जाएगा अभी तक के तैयारियों में हम सब लखनव में हैं रावल गांदरी को यात्रा में जन समर्थन मिला है दना उनना यूपी में तीन जनवरी को गाजियाबाद सामली से होते हर्याणा जाएंगे इस यात्रा के जरिये हम कुछ करके दिखाएं गाजियाबाद से बागपत सामली होते हूँ अर्याणा जाएंगे हमें विश्वास है कि यूपी के कारकरता बड़ी संख्या में सामिल होंगे बिपक्ष के निताओं को भी निवंतरन दिया जा रहा है यात्रा कॉंग्रेस की जोड़ा जाएगा इस देश का कानू ये विश्वास देता है कि अपनी बात रख सकें ऐसी यात्रा से लोग घवरा गए हैं और लगातार राजनीतिक हमला भी कर रहे हैं इकबाल एहमाद लखनव समाचार बंटी फॉर इस विश्वास के साथ जुड़ना चाहता है कि बेश को टत्रित रखना है खटा रखना है उनाइट रखना है उसका स्वाधत रहा है और आपके बिखा होगा बहुर सारे लोग जिनका क्रामरिस से कोई सम्मन नहीं है वो यात्रा में आते वे रहों जी के साथ चप्चाएं उनके निमंत्रण होगा वो भी हम उमीद करने हैं कि आएंगे हमारा क्योंकि उत्तरप्रदेश का मामला है तो उत्तरप्रदेश में हमारा प्यास रहेगा कि बुनकर कालीन साथ बनाने वाले लोग जरी का काम करने वाले इंतर ताले चुड़ी चिकन चंब्रे उत्योग से कारीगर्द याद्प्रा में आएंगे और शामिल होकर किसान यूनियम को भी तोट साहर करेंगे किसान यूनियम के निताओं को भी शामिल करने के लिए हम उम्मीद कर रहे हैं कि वो भी आखर अपना योगतान देगे एक बहुत महस्पोन बात है कि राहों जी ने विशेश विशेश प्रकास डाला है तो जारीपर और नौजवानों की समझ्याओं पर विश्वी विद्यारों से हम छात्र प्रतिनित्यों को की मंदल मंदलों को भी यात्रा में शामिल करेंगे इसकी हम समझते हैं कि यात्रा में इस परी आखशकता है और जो जो लखीर बनाकर जान अब को यह आए आए अश्वासत दिया गया कि उस पुछ पुड़ा सम्झेश अधर जाएगा उत्रफदेश को नहीं अखिला चोड़ा जाएगा उत्रफदेश में अवस्ट आएगे राखश आएगे राखशना और लोहोंने अब तीर जिलों में आएगे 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 ती दिरों में हम उनके साथ रहेंगे और उनको हर्याना तक पहुचाएगे राखशना पे वो अभी भी हैं हर्याना से लिनी 24 तारीद को आएगे और फिर वापिस हर्याना उत्रफदेश होते हुए जाएगे और बैस समझता हूँ कि जो उनका संदेश है और उनका जो लख है कि हम लोगों को और खरीब से जोड़के जाएं तो हर्याना एक करफ और फिर दिनी और रेकर अगे दूसरी करफ और उत्रपदेश और खरीब आकर दोनों क्रांतों से जुड़ जाए पुरे देश से जुड़ जाए ऐसा पयास घरभानी से आपना मेरा हम उमीद करते हैं कि कुछ करके भी थाएंगे हैं। वीक भाइन पुमधिन डियर में प्रमिट फुवी प्रियम् स्थाथ इंडिया प्रेहा चिजिए अबड़न वाल्ग की अवर्डून का लिवाया ऑ्री की की अच्टी खिए पोज है लगAlगनी अच्टीन है विवापन की खिए अच्टीन अच्टीन अविया, youngest अच्टीन है अच्टीन अच्टार्ड बेढ तेस्स्तित अच्ट्ट्न Congress is a responsible party on the basis of verified facts, whatever is necessary, the Congress will always do. But for us to react simply to some letter written by a minister who should be looking after what preparations have to be made or not made, that letter written only for purposes of creating news, we are not obviously going to take very seriously. But whatever the facts are, we are all here, entire lot of people who are traveling with Rahul Ji etc. They will be available with facts on their fingertips and whatever necessary steps need to be taken will be taken. I don't think anybody needs to tell us what to do. I'm sorry, I'm sorry, I'm sorry. जो लोग आएं, इसमें निशाद, पाल, राजबर, नोनिया, नाई, तौरस्या, बाली की, खोरी, काची, होबी, रेदासी, समाज के अगवा भी यात्रा में आए, बहुत में बढ़ा उच्ता दिखाया है, हमसे समय बलत में हैं, और उमीर करने हैं कि यात्रा में आगों को द हैं, उनको भी आगे यात्रा में आने का मौफसर मिलेगा, और उनकी पेश्कास होगी यात्रा में का योग्दा होगा, वो बढ़ा महत्रों होगा, तो इसलिए यात्रा को सुचारू धंग से हम कर पाएं, आज हमारा इस पे और थोड़ी चर्चा होगी, इसलिए हमारी कोश किसी में शायद इसकी कल्पना भी नहीं की थी, और जब इसकी हमने पहले भूशना की थी, तो लोग सभचते थे, कि ये टाइम ताइफीश होगी, कि इतने दूर तक चलेगी, कहां तक चलेगी, अब इस यात्रा से घबरा कर, कल दो तीन दिन से जो हो रहा है, कहीं पत्र ल हमें में देखा था, उसको दोरानी क्या हो सकता नहीं है, लेकिन अब आदेश में जा रहे हैं, कि मास्क लगाईए, आप राप जाना करिए, आप सोच लिजे, आप इसको फिर से फिर से सगित कर दीजे, फला फला चीज़े हो रही है, तो अगर इसका कोई राजनेतिक लक् तो उसको एक जवाब ये मेलिया, कि हमारे राजनेतिक लक्ष तो पूरा हो गया, दर गए, वो लोग दर गए, जिनको कोविट से डरना चाहिए था, वो कॉम्रिस से डर गए, कोविट की लडाई में हम हमेशा साथ हैं साथ रहेंगे, लेकिन जैसे हमारी सीमाओं पर चीन स लडाई में हमेशा साथ हैं साथ रहेंगे, लेकिन देश को सच की आवर्शक्ता है, जो भी सच है, चाहिए चीन का हो, चाहिए पोविट का हो, वो देश को बताएं, और अब गजित हो जाएं, जो मोगलाइजेशन कमीटी के नाम से, स्वाज़त कमीटी के नाम से, प्रबंदत कमीटी, जिस सब पर पहले से काम चल रहा है, लेकिन जादा से जादा लोग, हमारे कमीटिन के जादा साथ जादा लोग उसमें अपना योगदान दे सकें, और उनकी भागीदारी हो, इसलिए भी ये सबीती पिहां बना के जल्द आपके सामने पेश कर देएं, ये सब हमारा प्रयास है, मैं सरे एक बात आपसे ये कहे दो, कि हमें आश्चर ही नहीं हो रहा लेकिन थोड़ा सा दुख इस बात का हो रहा है, कि इस देश की जो विवस्ताएं, हमारे देश की गमोग्राफिक विवस्ताएं, ये लांगे विवस्ताएं, उसमें उसमें हर यक्ति को, हर पार्टी को, हर समिदाए को, हर और्गनाइजेशन को, ये अधिकार है कि वो अपनी बात बग्राशित करने के लिए, अपनी बात कहने के लिए, सुझाव रूप से लोगों के दर्जनता के सामने रशने के लिए, वो सब करें जिसकी जो परमराएं हमारे उसने हिए फासनबादी होती है, आप मीदिया के लोगों के साथ चरचाएं होती है और उसमें ये भी होता है कि जगा जगा समय समय पर लोग, यात्राएं करते हैं, हमने कही आप रहे हैं, बाता हैं लेकिन जेस्नि व्याफ़त यात्रा ये होना आपको है भी शीज इस वर् जो आपके लिए जो बाते ने आपके लिए आवस्यक हैं और उसके बाद कोई प्रश्म होगे तो उता हम आपको तो बिने का प्यास करें तो तीन जन्वरी को परेज तक गादियाबाद ते उती हुए याच्छा गादियाबाद आकर जोने होती हुए और उसके बाद पर आगे बाक्तवत और बढ़वांटे कोंचे की शामड़ी पहुचे हुए हमारा लक्ष है सची बात यह है कि जारा अच्छा और प्रांटों होगा हमारे हमारे प्रांट आते आते हैं हमसे आगे उचल कर जानवा जहां पहुचेगी वह सम धंडा होता जाना है फौर होता है इक सुबाद लेकिन उसके बावजूद हमारा पूरा प्रयास है और हमें वि क्यारा हजार राज्य यात्यों के रूद में निकल कर आएंगे और वो इस यात्रा में साथ चलेंगे और साथ में लाखों लोग रास्ते में निकल निकल के स्वागत करते रहेंगे ऐसा हमारा बिश्वास है सब्सक्राइब को लेकर सतरक्ता बढ़ानी बढ़ेगी क्या आप इस टाइमिंग को लेकर कुछ कहना चाहेंगे सब्सक्राइब करते हैं लेकिन यात्रा नहीं रुकेगी यात्रा नहीं रुकेगी हमारी जंग जो है हमारी लडाई इस बात पर है कि हमें इस लोगों को चोड़ना है जाहे मास्क पहन कर जुड़ें या बिना मास्क के जुड़ें हम लोगों को जोड़ें इस थारी प्रशासल से पर्मीशन भी गए कि जैसे अप्लेश जी को चाहना था वहां पर फॉगी वेदर बताए गया अहली कॉप्टर ताब नहीं तुमको पर्मीशन नहीं दी गई क्या राहूल गांदी किस यात्रा के लिए पर्मीशन क्या हैं